वेदांता समूह और फॉक्सकॉन ने संयुक्त रूप से अपनी डिस्प्ले फैब्रिकेशन और सेमीकंडक्टर यूनिट को Maharashtra से गुजरात में स्थापित करने की घोषणा कर दी है या ट्रांसफर करने की घोषणा कर दी है, या Maharashtra से यह बड़ा प्रोजेक्ट गुजरात में जा रहा है, कुछ भी कह सकते हैं, क्योंकि अभी राजनीतिक गलियारों में यही कहा जा रहा है, Maharashtra से छीन लिया, गुजरात को दे दिया। इस प्रोजेक्ट को पहले Maharashtra में स्थापित करने का प्रस्ताव था और पिछली महाविकास अघाड़ी सरकार ने इस संबंध में फॉक्सकॉन के साथ कई दौर की बातचीत की थी। बात फाइनल थी, फिर अचानक से प्रोजेक्ट गुजरात में फाइनल हो गया। Vedanta Foxconn semiconductor plant Maharashtra के बजाय गुजरात में लगाए जाने की खबर के बाद Maharashtra में सियासी सरगर्मियां बढ़ गई हैं। इस मामले को लेकर Maharashtra में सियासत गर्मा गई, विपक्ष सरकार पर हमलावर हो गया और उद्धव ठाकरे ने तो यहां तक कह दिया, शाबाश Shinde, आपको मुख्यमंत्री पद मिल गया, बदले में आपने गुजरात को यह प्रोजेक्ट दे दिया। हालांकि यह सियासी बयानबाजी है। अब इस मामले में Sharad Pawar ने भी Eknath Shinde पर निशाना साध दिया है। Sharad Pawar ने इस मामले में Eknath Shinde की ओर से दिए गए बयान पर तंज कसा, जिसमें उन्होंने कहा था कि पीएम नरेंद्र मोदी ने उन्हें इससे भी बड़े प्रोजेक्ट का भरोसा दिया है। पुणे में मीडिया से बात करते हुए Sharad Pawar ने कहा कि यह कहना कि फॉक्सकॉन से बड़ा प्रोजेक्ट दिया जाएगा किसी बच्चे को समझाने जैसा, उसके हाथ में गुब्बारा पकड़ा देने जैसा है। उन्होंने कहा कि Maharashtra में हमेशा से बड़े औद्योगिक प्रोजेक्ट आते रहे हैं, लेकिन अब उन्हें छीना जा रहा है। Sharad Pawar ने Eknath Shinde और पीएम नरेंद्र मोदी की बातचीत को लेकर कहा, परिवार में दो छोटे बच्चे हैं, एक को गुब्बारा दिया जाता है, दूसरा रोने लगता है। इस पर माता-पिता आपको उससे बड़ा गुब्बारा देने के लिए कहते हैं, ऐसा ही हो रहा है। Sharad Pawar ने इस उदाहरण के जरिए एक बड़ा तीखा तंज Eknath Shinde पर और Maharashtra सरकार पर कसा है। इसके साथ ही Sharad Pawar ने सलाह दी कि अब इस मामले को बंद कर देना चाहिए, अब ये देखना चाहिए कि क्या नया किया जा सकता है। यही नहीं, उन्होंने इस परियोजना के लिए सही से डील न कर पाने का आरोप उद्धव ठाकरे पर लगाए जाने की बात को भी गलत बताया। उन्होंने कहा कि Eknath Shinde और उदय सामंत तो उसी सरकार में मंत्री थे। Sharad Pawar ने कहा, फॉक्सकॉन परियोजना को तलेगांव पुणे में होना चाहिए था। तलेगांव परियोजना के लिए सही जगह थी, लेकिन जब राज्य में परियोजना गुजरात गई तो ये वास्तव में दुर्भाग्यपूर्ण है। Maharashtra के लिए आई परियोजना को गुजरात नहीं जाना चाहिए था, लेकिन अब परियोजना निकल गई। इस पर ज्यादा बात करने का कोई मतलब नहीं, ये भी Sharad Pawar ने कहा। लेकिन मैं ध्यान आकर्षित कराना चाहता हूं, मुख्यमंत्री Eknath Shinde और उद्योग मंत्री उदय सामंत दोनों तत्कालीन मुख्यमंत्री उद्धव ठाकरे की सरकार में मंत्री थे। ये सवाल कई रिपोर्ट्स में हमने भी आपके सामने रखा। आज Eknath Shinde उद्धव ठाकरे पर कई मौकों पर आरोप लगाते हैं, लेकिन ढाई साल तक उनकी सरकार में वो बहुत ही मजबूत मंत्री थे, नंबर टू कहे जाते थे। ऐसे समय पर उन्होंने कभी सवाल खड़े नहीं किए या ऐसी कोई बात सामने नहीं आती है जो ये बताए कि वो उद्धव ठाकरे की किसी पॉलिसी का, उनकी किसी कमजोरी का विरोध करते दिखाई दे रहे हैं। लिहाजा ये सवाल बार-बार उठेगा कि जितने भी सवाल आप उद्धव ठाकरे पर उठाएंगे, क्या वो सवाल आप पर खुद नहीं उठेंगे?
एनसीपी नेता सुप्रिया सुले के नेतृत्व में बुधवार को सरकार के खिलाफ प्रदर्शन किया गया। वहीं वेदांता समूह के चेयरमैन अनिल अग्रवाल ने इस कदम को लेकर सफाई दी है। सुप्रिया सुले ने कहा, यह बहुत निराशाजनक है कि तीन लाख से ज्यादा छात्र नौकरियों से वंचित हैं और किए जा रहे हैं। आने वाले समय में उनके लिए संभावनाएं थी। Maharashtra के सभी राजनीतिक दलों को एक साथ आकर सरकार के खिलाफ लड़ना चाहिए। उन्होंने आगे कहा कि मुख्यमंत्री Eknath Shinde पिछली सरकार के भी हिस्से थे या बहुत महत्वपूर्ण पद थे, तब क्या कर रहे थे, कुछ क्यों नहीं बोले? वो दो महीने से अधिक समय से मौजूदा मुख्यमंत्री हैं। अगर उन्हें नेतृत्व करना है तो उन्हें जिम्मेदारी लेने और जवाबदेह होने की जरूरत है। उद्धव ठाकरे वाली शिवसेना ने भी Shinde सरकार को घेरा है। गुजरात में सेमीकंडक्टर यूनिट के लिए एक लाख चौवन हजार करोड़ रुपए का निवेश होने के बाद उद्धव ठाकरे के नेतृत्व वाली शिवसेना ने भी आरोप लगाए हैं कि Shinde गुट की वजह से ये भारी भरकम परियोजना Maharashtra के हाथ से निकल गई। वहीं देवेंद्र फडणवीस ने निशाना साधा है विपक्ष पर, उन्होंने जवाब दिया है इन बातों का जितने भी आरोप लग रहे हैं। Maharashtra के उप मुख्यमंत्री देवेंद्र फडणवीस ने विपक्ष पर परियोजना को स्थानांतरित करने पर झूठे दावे करने का आरोप लगाया है। उन्होंने उद्धव ठाकरे कांग्रेस पर डील सही नहीं कर पाने का आरोप लगाया। फडणवीस ने Maharashtra के तटीय जिले रत्नागिरी में प्रस्तावित नानार रिफाइनरी परियोजना को लेकर विपक्ष पर भी सवाल उठाया। इस परियोजना का शिवसेना ने विरोध किया था। वेदांता के चेयरमैन अनिल अग्रवाल ने क्या सफाई दी है वो भी जान लीजिए। इस फैसले पर सफाई देते हुए वेदांता समूह के चेयरमैन अनिल अग्रवाल ने कहा कि हमने कुछ महीने पहले गुजरात का फैसला किया क्योंकि वो हमारी उम्मीदों पर खरे उतरे। Maharashtra ने अन्य राज्यों को पछाड़ने की कोशिश की, लेकिन पेशेवर और स्वतंत्र सलाह के आधार पर हमने गुजरात को चुना। हम गुजरात में निवेश के लिए प्रतिबद्ध हैं। अनिल अग्रवाल ने कहा कि गुजरात की तर्ज पर Maharashtra में हब स्थापित किए जाएंगे। अग्रवाल ने यह भी कहा है कि वेदांता एप्पल के आईफोन और टीवी उपकरणों को बनाने के लिए एक यूनिट स्थापित करने की योजना बना रहे हैं। इसमें इलेक्ट्रॉनिक वाहनों को बनाया जा सकता है। इस यूनिट को Maharashtra में स्थापित किया जाएगा। Maharashtra में भी गुजरात की तर्ज वाला प्रोजेक्ट होगा। हालांकि वेदांता के संस्थापक अग्रवाल ने कहा, खुलासा उन्होंने नहीं किया है कि यह उपक्रम किसके साथ होगा। तो वो जो बात है Sharad Pawar वाली कि बच्चे को गुब्बारा थमा दिया गया, झुंझुना थमा दिया गया, उसका विपक्ष को एक मौका मिल जा रहा है। अग्रवाल भी यही बात कह रहे हैं कि घबराइए मत, Maharashtra में भी एक बड़ा प्रोजेक्ट आएगा। अग्रवाल ने आगे कहा कि सेमीकंडक्टर और डिस्प्ले ग्लास प्रोडक्शन में हमारा निवेश पूरे देश में उद्योगों का इकोसिस्टम तैयार करेगा। हम Maharashtra के लिए भी प्रतिबद्ध हैं और जल्द ही एक हब बनाएंगे। उन्होंने कहा कि वेदांता और फॉक्सकॉन पिछले दो वर्षों से स्थानों का आकलन कर रहे हैं और राज्यों की सरकारों से बातचीत कर रहे हैं। उम्मीद है कि देश के विकास के लिए आने वाले वर्षों में ये वार्तालाप जारी रहेगा। आने वाले दिनों में ये राजनीति जमकर गरमाने वाली है। निश्चित तौर पर Maharashtra के हाथ से एक बड़ा प्रोजेक्ट निकल गया है, गुजरात के पास वो गया है। इंडस्ट्रीज के लिहाज से, निवेश के लिहाज से गुजरात हमेशा एक मजबूत राज्य रहा है। बहरहाल दोनों ही जगह पर बीजेपी की या बीजेपी समर्थित सरकार है। निश्चित तौर पर इसको लेकर विपक्ष अब हमलावर हो गया है। आरोप यहां तक लगाए जा रहे हैं कि Maharashtra से छीनकर गुजरात को ये प्रोजेक्ट दे दिया गया।
डाउनलोड करें Amar Ujala ऐप और पाएं खबरें लगातार।
अगर आप ये वीडियो YouTube पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें। अगर आप Facebook पर ये वीडियो देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक करें।